दोस्तों कहते हैं कि शादी के बाद पती और पत्नी को अपनी हर एक बात एक दूसरे को बतानी चाहिए इससे शादी शुता जिन्देगी में सुक और शान्ती बनी रहती है और जीवन सुक में होता है और इससे मान लेने में कोई बुराई नहीं है कि हम सबके जीवन में कुछ न कुछ बाते ऐसी होती है जो कि हम किसी से भी साजा नहीं कर सकते यहां तक कि अपने जीवन साती से भी नहीं ये बात इस्त्री और पुरुष दोनों पर समान रूप से लागो होता है महिलाओ के बारे में अक्सर ये बताया जाता है कि अवरत के मन की बात को समझ पाना हमेशा से मुश्किल होता है लड़कियों के दिमाग में जो चलता है उसे जान पाना मुश्किल ही नहीं बलकि नामुमकिन होता है लेकिन क्या आप जानते हैं पत्नियां अपने पती से ये पाज बाते हमेशा चुपाती है इन बातों को वो अपने पती के साथ शेयर करना ठीक नहीं समझती तो आईए जानते हैं कि वो वाज बाते कौन सी है जो पत्नियां अपने पती से चुपाती है पहला है पुराना प्रेम या पहला प्यार पुरूशों की तरह औरतों के जिन्दगी में कोई ना कोई जरूर होता है लड़कियों की शादी होने से पहले उन्हें किसी ना किसी से प्यार होता ही है लेकिन ये बात इस्त्रिया अपने पती को कभी नहीं बताती कोई भी पत्नी अपने पती को अपने क्रेश के बारे में नहीं बताती क्योंकि उन्हें डर रहता है कि इस वज़े से उनकी शादी शुदा जीवन में कोई बाधान उत्पन न हो जाए दूसरा है मन की इच्छा पती-पत्नी के बीच हमेशा किसी न किसी बात को लेकर सहमती नहीं बनती और ऐसे हालत में किसी एक को पीचे हटना पड़ता है और अवरते ज्यादा तर ऐसे मौके पर पती के हां में हां मिलाकर पती की इच्छा को स्विकर कर लेती है जबकि वो इस फैसले से दिल से तयार नहीं होती तिसरा है अपनी बीमारी ज्यादातर अवरते अपनी बीमारी या किसी प्रकार की शारीरिक पीड़ा या कश्ट के बारे में अपने पती को नहीं बताती और ऐसा करने का उनके पास कारण होता है कि वो सोचती है छोटी-छोटी बातों के लिए पती को परेशान नहीं करना चाहिए जिनकी वज़े से उनके पती को कोई दुख या टेंशन ना हो चाहता है पैसा हर अवरत के पास एक छुपा हुआ ख़जाना होता है जिसे वो घर के खर्चों से बचाती है इसे अवरत कभी भी अपने पती को नहीं बताती लेकिन जरूरत पढ़ने पर आवरत इन पैसों से अपने पती की मदद करने से पीछे नहीं हटती पाच भी है लड़कियों वाली बात ये आप कभी भी नहीं जान पाऊगे कि आवरते अपने सहेलियों से कौन सी बाते करती है बशर्ते अगर आप चुप चाप चुप के से सुनना लो जिन विशय पर आवरते अपने पती से बात करने से शर्माती है उन विशय पर वो अपने सहेलियों से बिना किसी शर्म के बिना किसी जिजक के बात करती है